स्वागत है सब का सब पढ़ों सब बढ़ों में और आज की कक्षा में हम करेंगे गिंती 11 से 20 तक तो कल हमने की ती गिंती 1 से 10 तक मुझे आशा है सारे बच्चों ने बहुत अच्छे से उसको अभ्यास किया होगा तो आज शुरू करते हैं गिंती 11 से 20 तक और आप ध्यान से देखिए 11 कैसे लिखा है देखिए मेरे साथ यह क्या लिखा है एक एक 11 और इसको हिंदी में शब्दों में कैसे बोलते हैं 11 सुनिए ध्यान से 11 ग आधा है यह में आकी मात्रा है रह ग्यारह बच्चे बहुत इसमें गलती करते हैं तो बच्चे ध्यान से देखिए 11 फिर है 12 एक दो 12 तो सुनो 12 और आप देखिए हर शब्द के पीछे रहा रहा आएगा 12 ते रहा और सुनो 13 ते रहा एक चार 14 दिख रहा आपको 14 15 फिर है 15 15 15 15 15 16 16 तो हम इसको बोलेंगे 16 हर अक्षर को अलग अलग बोलिए 16 इसके बाद आ रहा है 17 तो ये है 17 दिख रहा है 17 सत्रह और ह ह सत्रह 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 ते है 18 एक अठा रहा तो हम इसको ऐसे लिखते हैं 18 त City है इक नौ 19 आप देखिए एक नौ 19 कैसे लिखा है, एक कंद नौ 19 और उ आधी ना फिर फुरी ना बडाकी की मात्रा और सा देख हो धिनीस उल्नीस उनीस, सुनिए उनीस पहले उ फिर थोड़ी सी नाकी अवाज़ आ रही है फिर ना पर पूरी की मात्रा और सा तो देखो ध्यान से 19 फिर है 20 20 होता है और चुब 20 वा में बडी की मात्रा और से सड़क 20 आप देखरे हैं न मात्रा हैं हमने कर लिये तो 20 जो है थोड़ा जादा समय लग रहा है तो बडी की मात्रा है 20 तो ध्यान से देखिए एक बार हम फिर से जो है इसको दहराते हैं और आप मेरे साथ बोलेंगे बोलिए ग्यारह दिख रहे है आपको ठीक से ग्यारह और अंक भी देखो ग्यारह बारह तेरह चोदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस ठीके तो मुझे आशा है कि सारे बच्चों को गिंती का अभ्यास होगा और वो स्वयम लिखकर क्या अभ्यास करें कि जब तक आप खुद लिखकर अभ्यास नहीं करोगे न आपको कुछ भी चीज आएगी ही नहीं अभ्यास से ही निपुन्ट बनते हैं तो खुब पढ़ाई कीजिए आगे बढ़िए सब पढ़ो सब पढ़ो मिलते हैं अंगली कक्षा में मिलते हैं